आज है 25 अक्टूबर 2023, दिन बुधवार। Welcome back to Clean News MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। फेसबुक पेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मध्य प्रदेश में चुनाव की वजह से अर्धवार्षिक परीक्षा आगे बढ़ाने की तैयारी। मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव की वजह से राज्य शिक्षा केंद्र ने नवंबर में होने वाली अर्धवार्षिक परीक्षा को आगे बढ़ाया जा सकता है। केंद्र के अधिकारियों की बैठक में परीक्षा स्थगित करने पर सहमति बनी, मगर इसके पीछे दूसरी बड़ी वजह यह है कि परीक्षा से पहले पेपर प्रकाशित करना होता है, उसके लिए जिला स्तर पर टेंडर जारी किए जाते हैं। Indore के इस चौराहे तक तैयार हुआ Metro corridor, जल्द शुरू होगा मेट्रो का सफर। मध्य प्रदेश की आर्थिक राजधानी Indore शहर में मेट्रो का काम तेजी से पूरा किया जा रहा है। अनुमान लगाया जा रहा है कि 2024 में Indore शहर में मेट्रो दौड़ती नजर आएगी। Indore की जनता को भी मेट्रो में सफर करने का काफी ज्यादा इंतजार है। इसी वजह से मेट्रो के काम को जल्दी पूरा किया जा रहा है। अभी कई हिस्सों के लिए Metro corridor बनकर तैयार किया जा चुका है। वहीं पटरियां बिछाने का काम किया जा रहा है। बताया जा रहा है कि अब तक दिलीप बिल्डकॉन ने Metro corridor के तीन और हिस्से कंपनी ने तैयार कर मेट्रो कंपनी को दे दिए हैं। CM Shivraj और केंद्रीय मंत्री आज को कई जिले में करेंगे चुनावी सभाएं। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव की दृष्टि से भारतीय जनता पार्टी का शीर्ष नेतृत्व आज को प्रदेश के विभिन्न जिलों के प्रवास पर रहेंगे। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान नरसिंहपुर, बैतूल, हरदा, नर्मदापुरम, केंद्रीय मंत्री व प्रदेश चुनाव प्रबंधन समिति के संयोजक नरेंद्र सिंह तोमर श्योपुर व मुरैना, केंद्रीय मंत्री वीरेंद्र खटीक सागर और केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा भोपाल जिले के दौरे पर रहेंगे। पीएम मोदी का एमपी दौरा 30 अक्टूबर को बाबा महाकाल की नगरी से करेंगे चुनाव प्रचार की शुरुआत। एमपी में 17 नवंबर को विधानसभा चुनाव होने हैं। इसे लेकर सभी राजनीतिक पार्टीज ने कमर कस ली। प्रदेश में दिग्गज नेताओं के दौरे भी तेज हो गए। इस कड़ी में पीएम नरेंद्र मोदी 30 अक्टूबर को मध्य प्रदेश के उज्जैन आएंगे, जहां वे बाबा महाकाल के नगर में जनसभा करेंगे। प्रदेश में आचार संहिता लगने के बाद पीएम मोदी पहली बार मध्य प्रदेश में चुनावी सभा करेंगे। ये सभा मालवा क्षेत्र के भाजपा प्रत्याशियों के समर्थन में होगी। जहां लाडली बहनें लिखकर दे देंगी वो शराब की दुकान बंद हो जाएगी। पूर्व मुख्यमंत्री उमा भारती ने सोशल मीडिया एक्स पर लिखा, मैंने अखबार में पढ़ा, मेरे बड़े भाई मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि जहां लाडली बहनें लिखकर देंगी वो शराब की दुकान बंद हो जाएगी। उन्होंने कहा कि इसके लिए शिवराज जी का अभिनंदन है। ऐसी कई दुकानें मेरी नजर में हैं जहां बंद होना बहुत जरूरी है। दिग्विजय सिंह के कन्या पूजन को नौटंकी कहने पर बरसे CM Shivraj. Congress नेता दिग्विजय सिंह और kamanath द्वारा कन्या पूजन को लेकर लगाए गए आक्षेप पर CM Shivraj Singh चौहान खूब बरसे। विजयदशमी के मौके पर राम राजा की नगरी ओरछा में भाजपा की जीत का संकल्प दिलाते हुए शिवराज ने कहा बहन बेटियों को टंच माल कहने वाले दिग्विजय को मेरे द्वारा बेटियों की पूजा नौटंकी लगती है। सीएम ने कहा कि बहनों की पूजा के लिए नैतिक साहस चाहिए। मैं बेटियों के और बहनों के पैर भी धोता हूँ और उस पानी को माथे से भी लगाता हूँ। ये वही कर सकता है जिसके मन में पवित्र भाव हो, जिसमें भारतीय संस्कार हो। बहनों के सम्मान का ये काम दिग्विजय सिंह नहीं कर सकते। शिवराज और कमलनाथ तीस अक्टूबर को Indore में एक साथ आएँगे। दोनों प्रत्याशियों के नामांकन भरवाएँगे। मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव की तैयारियाँ जोरों पर हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ अपनी अपनी पार्टीज के प्रचार के लिए लगातार दौरे कर रहे हैं। तीस अक्टूबर के दिन शिवराज सिंह चौहान और कमलनाथ दोनों ही Indore आएँगे। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान इस दिन एक बड़ी रैली के रूप में भी प्रत्याशियों के नामांकन दाखिल कराएँगे। मध्य प्रदेश में पाँच साल में एक भी राज्य सेवा परीक्षा नहीं हुई पूरी। प्रशासनिक पदों के लिए होने वाली मध्य प्रदेश की सबसे प्रतिष्ठित राज्य सेवा भर्ती प्रक्रिया के माध्यम से बीते चुनाव से इस चुनाव के बीच एक भी नियुक्ति नहीं हुई। डिप्टी कलेक्टर, डीएसपी जैसे कई अहम पदों के लिए होने वाली इस भर्ती प्रक्रिया से असल में पाँच वर्षों में करीब दो हज़ार नियुक्तियाँ हो जानी थी। तंत्र पर सवाल खड़ा करते हुए अभ्यर्थी आरोप लगा रहे हैं कि नियमों को तोड़ने मरोड़ने की सरकार की जिद और पीएससी के मनमाने के कारण ही नियुक्तियाँ नहीं हो पा रही हैं। मध्य प्रदेश में पोलियो हाई रिस्क के 16 जिले, टीकाकरण विभाग का पोस्टर चर्चा में। प्रदेश में एक बार फिर से पोलियो संक्रमण का खतरा मंडरा रहा है। स्वास्थ्य विभाग ने 16 जिलों को पोलियो के लिए हाई रिस्क पर रखा। यहाँ विभाग मॉनिटरिंग करने के साथ ही जन्म लेने वाले बच्चों का रिकॉर्ड संभाले हुए है। इन जिलों में भोपाल, Indore, ग्वालियर शामिल हैं। इसी के चलते स्वास्थ्य विभाग आगामी 10 दिसंबर को विशेष महाअभियान चलाने जा रहा है। भगवान राम के बाण से खाक हुआ रावण का दम, जय श्री राम के जय घोष से गूंजा Indore. बुराई के प्रतीक रावण पर अच्छाई के स्वरूप मर्यादा पुरुषोत्तम राम की विजय का पर्व विजयादशमी Indore में मंगलवार को हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। शहर भर में दशानन के दंभ का दहन हुआ। Indore में डेढ़ सौ से अधिक स्थानों पर रावण के पुतले का दहन किया गया। इसके बाद Indore का हर क्षेत्र जय श्री राम के जय घोष से गूंज उठा। इस बार रावण के साथ ही शूर्पणखा का पुतला भी जलाया गया। रावण दहन से पहले रंगारंग आतिशबाजी भी की गई। वहीं दशहरे पर शमी पूजन भी किया गया। दीवारों होर्डिंग को कांग्रेस के प्रचार का इंतजार, असमंजस ने वीरेंद्र रघुवंशी की बढ़ाई उम्मीदें। विधानसभा चुनाव में दोनों प्रमुख राजनीतिक दलों ने अपने प्रत्याशी घोषित कर दिए। शिवपुरी विधानसभा क्षेत्र में भाजपा ने चुनाव कार्यालय खोल दिया। मुख्य चौराहों, सड़कों, होर्डिंग्स पर भाजपा सहित अन्य राजनीतिक दलों के बैनर, पोस्टर व दीवार लेकिन दमकने लगा है। लेकिन इन सबके बीच कांग्रेस अभी प्रचार की दौड़ में नजर नहीं आ रही है। दशहरे पर तेरह सौ रुपए गिरे चांदी के दाम, सोना भी उतरा। इसराइल हमास युद्ध की गतिविधियाँ कमजोर पड़ते ही मूल्यवान धातु सोना चांदी के भाव नीचे आना शुरू हो गए। इससे पहले सोना चांदी के भाव में अप्रत्याशित तेजी आ रही थी। चांदी जहाँ फिर से तिहत्तर हजार रुपए किलो के अंदर आ गई, वहीं सोना भी बासठ हजार रुपए प्रति दस ग्राम के अंदर आ गया। मंगलवार को आरटीजीएस में चांदी बहत्तर हजार छह सौ रुपए किलो और सोना इकसठ हजार नौ सौ रुपए प्रति दस ग्राम रहे।
मध्य प्रदेश के टॉप टेन करोड़पति विधायक नवे नंबर पर सीहोर के सुदेश राय भी शामिल। जिले में जहां अब तक का सबसे अधिक समय तक रहने वाला भाजपा के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हैं, वहीं एक और प्रदेश स्तर पर उपलब्धि विधायक सुदेश राय ने हासिल की, जो 2018 में प्रत्याशियों द्वारा जमा किए गए नामांकन फॉर्म के अनुसार प्रदेश के टॉप टेन अमीरों में नवे नंबर पर शामिल है। बहरहाल तीस अक्टूबर तक नामांकन फॉर्म जमा होंगे और एक बार फिर से सुदेश राय अपना नामांकन फॉर्म इस बीच जमा करेंगे। रात में बढ़ने लगी ठंड, धूप से गायब हुई चुभन। वर्तमान में मध्य प्रदेश के मौसम को प्रभावित करने वाली कोई प्रभावी मौसम प्रणाली सक्रिय नहीं है। वातावरण में नमी काफी कम रहने की वजह से आसमान पूरी तरह से साफ है। इस वजह से दिन में अब धूप से चुभन गायब हो गई, वहीं रात के तापमान में गिरावट होने लगी। इससे ठंड महसूस होने लगी। मंगलवार को प्रदेश में रात का सबसे कम 14.1 डिग्री सेल्सियस तापमान मलाजखंड में दर्ज किया गया। छह महीने में अड़तीस बार वंदे भारत पर पथराव, सोलह बार बदले गए कांच। रानी कमलापति स्टेशन से ग्वालियर होते हुए हजरत निजामुद्दीन तक जाने वाली ट्रेन क्रमांक दो शून्य एक सात एक, दो शून्य एक सात दो वंदे भारत एक्सप्रेस पर छह महीने में अड़तीस बार पथराव की घटनाएं सामने आई। सबसे ज्यादा घटनाएं आगरा से झांसी रेलखंड के बीच हुई। इन घटनाओं में तीस बार ट्रेन की खिड़कियों पर लगे कांच को नुकसान हुआ, जिसमें से सोलह कांच अभी तक बदले गए हैं। परिवहन और राजस्व मंत्री गोविंद सिंह राजपूत के खिलाफ एफआईआर। मध्य प्रदेश के परिवहन और राजस्व मंत्री गोविंद सिंह राजपूत की मुश्किलें बढ़ गईं। दरअसल चुनाव आयोग के निर्देश पर सागर जिले के राहतगढ़ थाने में उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई। उनका एक वीडियो वायरल होने के बाद ये कार्रवाई की गई, जिसमें वो लोगों से चुनाव में सबसे ज्यादा वोट लाने वाले पोलिंग बूथ को 25 लाख की घोषणा करते नजर आ रहे हैं। संत सिंगाजी मेला 24 अक्टूबर से होगा शुरू, 2 नवंबर तक चलेगा। निमाड़ के प्रसिद्ध निर्गुणी संत सिंगाजी महाराज का मेला 24 अक्टूबर से शुरू होगा, जो 2 नवंबर तक चलेगा। मुख्य दिवस शरद पूर्णिमा 28 अक्टूबर को बड़े ही धूमधाम से मनाई जाएगी। हालांकि आचार संहिता के चलते जनप्रतिनिधियों के सार्वजनिक कार्यक्रम नहीं होंगे। इन सब तैयारियों को लेकर आज संत सिंगाजी समाधि स्थल पर जनपद पंचायत हरसूद के द्वारा बैठक का आयोजन किया जाएगा, जिसमें मुख्य रूप से पुनासा एसडीएम, सीईओ सहित जनप्रतिनिधि व ग्रामीण मौजूद रहेंगे। सोलर पंप पर मिल रही है पिछहत्तर प्रतिशत सब्सिडी। किसानों को फसलों की सिंचाई करने में कोई परेशानी ना हो, इसके लिए सरकार की ओर से सब्सिडी पर सोलर पंप उपलब्ध कराए जा रहे हैं। खास बात यह है कि सोलर पंप की खरीद पर किसानों को पिछहत्तर प्रतिशत सब्सिडी दी जा रही है, यानी आप मात्र पच्चीस प्रतिशत की राशि खर्च कर अपने खेत में सोलर पंप लगवा सकते हैं। सोलर पंप लगवाने का सबसे बड़ा लाभ यह है कि किसानों को फसलों की सिंचाई के लिए चौबीस घंटे पानी उपलब्ध होगा, उन्हें बार बार बिजली कट की परेशानी से मुक्ति मिल जाएगी।
एमपी की बेटी ने सिल्वर के बाद भारत को दिलाया गोल्ड, पिता बोले पीएम मोदी का दिया जीत का मंत्र कमाल कर गया। चीन के हांगझू प्रांत में आयोजित एशियन पैरा गेम्स 2023 में मध्य प्रदेश की बेटी प्राची यादव ने एक बार फिर से प्रदेश और देश का मान बढ़ाया। प्राची ने वुमेन्स पैरा कैनो के एल टू कैटेगरी में गोल्ड मेडल अपने नाम किया। प्राची की जीत के साथ ही भारत टॉप फोर मेडल जीतने वाले देश में शामिल हो गया। मध्य प्रदेश की बेटी की इस जीत पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खिलाड़ी को एक बार फिर से सोशल मीडिया पर बधाई दी। शराबबंदी को लेकर उमा भारती के ट्वीट पर कांग्रेस का पलटवार। राज्य में शराबबंदी को लेकर उमा भारती के एक्स पर पोस्ट में दिए गए बयान को लेकर कांग्रेस विधायक तरुण भनोट ने पलटवार किया। कांग्रेस विधायक तरुण भनोट ने उमा भारती के शराबबंदी वाले बयान को लेकर कहा कि 18 साल से सत्ता में रहने वाली बीजेपी सरकार ने मध्य प्रदेश के एक एक आदमी को कर्जदार बना दिया, लेकिन अब प्रदेश की जनता चाहती है कि भाजपा आराम करे। मध्य प्रदेश की जनता चुनाव के दिन बटन दबाकर इसका जवाब जरूर देगी। इन बैंकों के ग्राहकों को एटीएम कार्ड के रिप्लेसमेंट के लिए करना होगा मोटे चार्ज का भुगतान। भारतीय स्टेट बैंक तीन सौ रुपये plus GST debit card replacement charge लेता है। जीएसटी अठारह फीसद की दर से लागू है। डेबिट कार्ड के लिए एचडीएफसी बैंक रिप्लेसमेंट या दोबारा जारी करने के लिए दो सौ रुपये और जीएसटी लगते हैं। आईसीआईसीआई बैंक डेबिट कार्ड के लिए दो सौ रुपये प्लस जीएसटी चार्ज करता है। Punjab national bank debit card replacement charge के रूप में कार्ड के आधार पर डेढ़ सौ रुपये से पांच सौ रुपये के बीच चार्ज करता है। करोड़ों किसानों को मिलेगा दिवाली का तोहफा, खाते में आएंगे पंद्रहवीं किस्त के दो हजार रुपए। देश के करोड़ों किसानों के खाते में जल्द ही पंद्रहवीं किस्त की राशि भेजी जा सकती है। पंद्रहवीं किस्त का किसान लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं। ऐसे में पीएम किसान सम्मान निधि योजना के लाभार्थियों को जल्द अगली किस्त की राशि ट्रांसफर की जाएगी। मोदी सरकार द्वारा करोड़ों किसानों के खाते में पंद्रहवीं किस्त के तहत दो हजार रुपए की राशि का भुगतान किया जाना है। माना जा रहा है कि नवंबर महीने में दीपावली से पहले किसानों को मोदी सरकार बड़ी राहत दे सकती है। एयर मार्शल साधना सक्सेना नायर बनी अस्पताल सेवा महानिदेशक, पहली बार महिला अधिकारी को पदभार। अस्पताल सेवा के महानिदेशक का पद एयर मार्शल साधना सक्सेना नायर ने संभाला। वायुसेना के अधिकारियों ने एक बयान में कहा कि भारतीय वायुसेना की अधिकारी एयर मार्शल साधना सक्सेना नायर प्रभावी रूप से केवल दूसरी महिला अधिकारी हैं, जिन्होंने पूरे सेवाकाल में वायुसेना में अलग अलग पदों पर सेवाएं देने के बाद एयर मार्शल के पद तक पहुंची। पदभार ग्रहण करते समय वायुसेना प्रमुख पी आर चौधरी भी मौजूद रहे। त्योहारी सीजन में रेलवे चला रहा है 300 स्पेशल ट्रेन, चार्ट बनने के बाद भी मिल सकती है कंफर्म सीट। त्योहार के सीजन में ट्रेन में बेतहाशा भीड़ होती है। कई लोगों को यात्रा के लिए कंफर्म बर्थ नहीं मिल पाती। ऐसे में लोगों के लिए अच्छी खबर है, भारतीय रेल विभिन्न रूट पर 300 के करीब स्पेशल ट्रेन चलाएगी। ये त्योहार के सीजन में करीब 4500 फेरे लगाएगी। त्योहारी सीजन में ये ट्रेन अलग अलग जोन से चलाई जाएगी। इतना ही नहीं, रिजर्वेशन चार्ट बन जाने के बाद भी कंफर्म बर्थ मिल सकती है। कहते हैं कि ट्रेन की यात्रा तभी मंगलमय होती है जब खुद की अपनी सीट कंफर्म हो। परेशानी हमेशा रहती है, लेकिन त्योहारी सीजन में जानकारी हो तो समस्या सुलझ सकती है और सफर सुहाना हो सकता है।
अमीर देशों की नागरिकता लेने में भारतीय सबसे आगे। भारत और कनाडा के बीच भले ही राजनयिक गतिरोध चल रहा हो, भारत और कनाडा के बीच भले ही राजनयिक गतिरोध चल रहा हो, लेकिन बात जब इमिग्रेशन की आती है तो स्थिति बिल्कुल उलट है। बाहर के देशों की नागरिकता हासिल करने में भारतीय टॉप पर हैं। भारतीय जो Organisation for Economic Cooperation and Development देशों में प्रवास करने में शीर्ष पर है, विदेशी नागरिकता प्राप्त करने में भी आगे है। इसमें भी अमेरिका नागरिकता लेने के मामले में भारत के लोगों की सबसे पहली पसंद है। कनाडा ने विदेशी नागरिकों को नागरिकता देने में सबसे तेजी से वृद्धि दिखाई है। तो ये थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।